बहु, रंजना कब भी ब्रश नहीं करते थी, उसे कितनी बार उसके माबाप ने डाटा, लेकिन उसका कोई असर उस पर होता ही नहीं था, जिस कारण से उसके दाथ पीले पीले हो जाते हैं, शादी के बाद, अरा बहु, वैसे तो तुझ में कोई कमी नहीं है, पर तेरे पीले कैसे हैं, बेटा, कैसे मतलब, कोई सरजरी थोड़ी न कराई है, वो तो क्या नाम में ब्रश नहीं करती थी, तो पीले हो गए, अब क्या करो, आप कहे तो लाल करवालो या पर काले, या, या, ये क्या है, क्यों मा से लड़ रही हो, लड़ रही हूँ, अरे मैं पीले करने के लिए, बकाइदा ब्रश नहीं किया है, बिस साल तक, तब जाकर, जी, कैसे बात कर रही हो, ये उस वक्त तो पीले नहीं थे, जब हम लोग तुम्हें देखने आये थे, अरो तब सास करवाली आ होगा, डेंटिस्ट के पास जाकर, अब देखो, क्या से पीले लग रहा है, रंजना सास की तरफ कुस्से से देखती है, फिर शुरू हो गई, पीले, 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 अरे पीले तो तब भी थे, जब मेरे हाथ का रसगुला उड़ा उड़ा कर खा रही थी, और बोल रही थी, लड़की नहीं, गुणों का खजाना दे रहे, भाई साबा, अब वो लोग करती भी तु क्या करती, पीले दाथ वाली बहु पल्ले पड़ी थी तो, जेलना तो था ही, एक दिन किर्टन मेरे रंजना गाना गा रही थी, अरा कामला बहान, मा का दुआ रहाया, तो सब शुद्धों कराते हैं, फिर अपनी बहु को ब्रश भी नहीं कर रहाती तुम, दूर से पीले पीले दाथ, भक्ती में बाद आउट पन न कर रहा हैं, अरे कोड़ दो साल के बच्ची थूड़ी ना लेकर आई हूँ, मैं बहु बनाकर, अच्छी खासी लड़की है, अरे कैसे करवाओं ब्रश, ये तो उसे खुद करना चाहिए न, अब माबाप तो इसके जैसे तैसे निप्ता दिये, ये नहीं सोचा कि सास कैसे संभालेगी, सास बहु को लेकर घर आ जाती है, लेकिन सोच लेती है, कि आप इसे लेकर कहीं नहीं जाएगी, अगले रोज बहु कहती है, अरे क्या हो गया, मंदिन नहीं जाना क्या, किर्टन का वक्त हो रहा है, मेरी मधरवाणे से कानाजी जागते ही, और सोते हैं, आप तो जानती है उनकी भक्ति में कितना मन लगता है मेरा, वो क्या है ना, तब यह ठीक नहीं लग रही है मेरी, आराम करूंगी मैं, तब यह ठीक नहीं लग रही, अभी तो मित उनके गाने पर नाश रही थी आप, और आप बोल रहे हैं कि तब यह ठीक नहीं लग रही, अरे भक्ति में मन लगा लो सासुमा, उपर जाना है, क्या मूँ दिखाऊगी आप, हाँ? सास को बहु की बात पर गुस्टा आ जाता है, मैं क्या मूँ दिखाऊँगी इसकी चिंदा तो ना कर, समझी? अपने मूँ की चिंदा कर जो ये पीले-पीले दात लेकर हर जगह पहुंचाती है पता है लोग कितना मजाग बनाते हैं ना जी ना मैं नहीं जाना कहीं तेरे साथ तो ये बात है कोई ना मत जाओ मैं अपने कमरे में ही बैठ कर भक्ति कर लूँगी उपर वाला दात थोड़ी ना देखता है मन देखता है बाव ना देखता है और अरा बस बस तू सब कुछ दिखा बस ये सफेद चमकदा दात ना दिखाना किसी को है जा यहां से बहो को सास की बात का कोई फर्त नहीं पड़ता वो तो जैसी थी वैसी ही रह जाती है सुब्व नहा कर किचन में खाना बनाना फिर खाना खाना किरतन बजन करना और सो जाना एक दिन मा जी मैं सहल की घर जा रही हूँ शाम को लेट आउंगी हो हो तो जाना मैंने कौन सा तिर यार तिकानी है गर पर बैठ कर रंजना सहल की घर जाती है जहां वो पार्टी में जाने की तैयारी कर रही होती है अरे शिखा कहा जाने की तैयारी कर रही है मैं गलत वक्त पर आ गई क्या अरे नहीं यार उन तो सही वक्त पर आई है मैंने ये साड़ी और जूलरी निका लिए यार शाम को इनके ओफिस के एक पार्टी में जाना है बताना कैसा लग रहा है ये सब नहीं यार इस ट्रेस के साथ तो वो वाले जूलरी अच्छी लगेगी हाँ हाँ सही बोल रही है मैंने ध्यान ही नहीं दिया बसे तो हमेशा से मस्त फैशन सेंस रखती है तो तो बड़ा जाती होगी ना पती के साथ पार्टी में रंजना कुछ नहीं बोलती बस सोचती है कि यार काशी बात सही हो जाती पर मैं क्यों नहीं जाती पार्टी में, क्या इन लोगों की कोई पार्टी होती नहीं होगी रजना घर आती है और रात में पती से सवाल करती है एक बात बताईए, आप मुझे किसे पार्टी में क्यों नहीं ले जाते क्या आपकी यहां ओफिस में पार्टी नहीं होती पती बिचेरा क्या कहता कि दाथ पीवे है तुम्हारे इसलिए और कोई पार्टी होती नहीं हम लोगों के ओफिस में तो कहां से लेका जाओं और मार्केट, मॉल, कहीं वीकेंड घूमना, कहीं तो अरे यार, सारे हफ़ते में एक चुट्टी मिलती है तो सुचता हूँ क्या आराम ही कर लो, क्यों? रंजना मन मार के रह जाती है पहले कभी सास के साथ मंदिर जाया करती थी लेकिन वो भी सास ने ले जाना बंद करती है घर बैठी बैठी रंजना बूर हो जाती है तब ही उससे आइडिया आता है और हूँ पाई के जाने का सोचती है सासु मा, तो दिनों के लिए मम्मे की कर जा रही हूँ अच्छा ठीक है, आराम से जा और हाँ, मा से कुछ अच्छी आदत सीख कराना कि क्या से शरीर के हर बाग कितना दाथों की सफाई भी ज़रूरी होती है समझी शुरू हो गई ना वो लोग आपकी तरह नहीं है कि छोटी छोटी बाद का बतंगड बना दे उन लोगों के लिए मैं माईने रखती हूँ ना कि मेरे पीले पीले दाथ रंजना मा को बिना बताए उन लोगों को सब्प्राइज देती है लेकिन जैसी ही वो दर्वाजे पर पहुचती है अंदर देखती है कि घर वाले कहीं जा रहे होती है अब मा काश रंजना दिदी के दाथों वाली प्रॉब्लम नहीं होती तो वो भी हम लोगों के साथ चलती ना बुआ जी की बेटी की शादियों है हाँ बेटा लेकिन अब उसे कौन समझाए क्यों उसको उसके पेले दाथ नहीं दिखते लेकिन उसके आसपास की लोगों को कितना एंबरेसिंग फील कराते है मुझे तो कितनी बार उसके स्कूल की टीचर ने शिकायत की कि उसके साथ कोई लड़की बैटना भी नहीं चाती और नहीं कॉलेज में कोई उससे बात करना चाता था लेकिन पता नहीं क्यों उससे ये बात समझ में ही नहीं आती कोई कमी नहीं है उस लड़की में बस यही के दाथ पिले है वो तो भला हो जीजाजी और उनकी मा का जो दीदी को जैसी है वैसे ही रखा हुआ है रंचना को अपने घरवालों की बात सुनकर बहुत दुख होता है वो सोचती है कि वो क्या करे लेकिन फिर वो सीधा डंटिस्ट के पास जाती है अपने दाथ चमकाती है और कसम खाती है कि वो रोज ब्रश करेगी और क्या हो गया तुम तो दो दिनों के लिए गई थी ना पर कोई ना अच्छा है चलो आ गई तो रेंजना सास के सामने आकर खड़ी हो जाती है और पूरी स्माइल करती है उसके चमकदार दातों को दिखाती हुई माम मुझे माफ कर दीजिए मैंने आप लोगों को बहुत एंबरेसिंग फिल करवाया मैं आज से रोज ब्रश करूँगी अंगW लोगों करते हैं आप रहाँ मैं पूरी स्माइल आप लोगों कर मुझे टीजिए का तो जाप मैं आपितिए उत्पस्ताई नह जाएए है झाल झाल